Rajasthan, गुजरात, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में आतंक मचा चुके टिड्डी दल ने झुंझुनू जिले के ग्रामीण क्षेत्रों में अब अपनी दस्तक दी है। किसानों के अनुसार कुछ इलाकों में टिड्डियाँ हर साल फसलों को नुकसान पहुंचाती थी, लेकिन ये अपेक्षाकृत छोटे समूहों में होती थी। लेकिन इस बार इनके दल कई किलोमीटर लंबे हैं और ग्रीन एरिया इनके लिए पसंदीदा खुराक भी साबित हो सकते हैं। हालाँकि इनका आना हवा की दिशा और रफ्तार पर निर्भर करेगा। पिछले कई दिनों से जिले में टिड्डियों के हमले से किसानों में दहशत है। हालाँकि जिन क्षेत्रों से टिड्डी दल गुजर रहे हैं वहाँ किसान शोर कर इन्हें भगाने की प्रयास भी कर रहे हैं, लेकिन फिर भी टिड्डियाँ किसानों की फसलों को चौपट कर रही है। झुंझुनू के खिरौड़ क्षेत्र में अचानक से टिड्डी दल के आ जाने से किसानों में हड़कंप मच गया। किसानों ने डीजे, थाली और पीपे बजाकर टिड्डी दल को वापस भगाया। किसानों ने बताया कि टिड्डी दल सेवानगर, गढ़वालों की ढानी, मिठारवालों की ढानी और खिरोड़ कस्बे के कई इलाकों में खेतों पर मंडराने लगा, जिससे कि लोगों ने अपने स्तर पर उसे भगाया। किसानों ने कृषि विभाग से टिड्डी दल से छुटकारा दिलवाने की मांग की है। तो वहीं सूचना के बाद सरपंच महावीर प्रसाद भामू और कृषि अधिकारी जगदीश प्रसाद ने खेतों का जायजा लिया और किसानों की समस्याओं को जाना। प्रदेश के कई जिले इन दिनों टिड्डी से प्रभावित हैं। पाकिस्तान से सटी सीमाओं से जिलों में इन दिनों टिड्डियों ने जमकर कहर बरपाया है। इधर टिड्डियों के आने से अब किसानों की चिंता और अधिक बढ़ गई है। ताजा मामला बीकानेर के खाजुवाला से है, जहाँ टिड्डियों ने कई हेक्टेयर जमीन में खड़ी फसलों को चौपट कर दिया। तो वहीं टिड्डियों से मुकाबला करने के लिए संबंधित क्षेत्रों के किसान और प्रशासन भी पूरी तरीके से जुटे हुए हैं। इस दौरान किसानों ने थाली पीपे बजाकर टिड्डियों को भगाने का प्रयास किया। तो वहीं राजस्व तहसीलदार विनोद गोदारा ने भी मौका मुआयना किया। खबर भीलवाड़ा के मांडलगढ़ से है, जहाँ कोरोना वायरस संक्रमण से बचाव हेतु विशेष जागरूकता अभियान का विधायक गोपाल खंडेलवाल ने शुभारंभ किया। इस मौके पर सभी ब्लॉक स्तरीय अधिकारियों को निर्देशित करते हुए विधायक गोपाल खंडेलवाल ने कहा कि कोरोना से बचाव के लिए धन की कमी नहीं आने दी जाएगी। अधिकारीगण अपने दायित्वों का निर्वहन क्षेत्र के लोगों को जागरूक कर ईमानदारी से करें ताकि कोरोना संक्रमण से क्षेत्रवासी बच सके। आपको बता दें कि 21 जून से 30 जून तक कोरोना संक्रमण से रोकथाम के लिए विशेष जागरूकता अभियान चलाया जाएगा।
झुंझुनू के खेतड़ी में अधिकारियों की गाड़ियों का काफिला देखकर हर कोई चकित रह गया, लेकिन इन गाड़ियों का काफिला चौंकाने के लिए नहीं बल्कि corona वैश्विक महामारी को जड़ से खत्म करने के लिए आमजन को जागरूक करने के लिए निकला है। झुंझुनू जिले के खेतड़ी में उपखंड अधिकारी शिवपाल जाट के नेतृत्व में सभी विभाग के अधिकारियों, कर्मचारियों ने corona जागरूकता वाहन रैली में हिस्सा लिया। उपखंड अधिकारी ने विधिवत जागरूकता रैली की शुरुआत होने के बाद क्षेत्र के गाँव में जागरूकता वाहन रैली निकाली। खबर जालौर के चीतलवाना से है, जहाँ corona बचाव के लिए जागरूकता रैली का आयोजन उपखंड मुख्यालय में किया गया। रैली को उपखंड अधिकारी मासीगाराम जांगिड़ ने उपखंड कार्यालय से रवाना किया, जो कि विभिन्न मोहल्लों से होते हुए corona के बचाव को लेकर संदेश देने निकली। इस दौरान उपखंड अधिकारी माशिगाराम जांगिड़, सीबीईओ मंगलाराम खोखर, जगदीश गोदारा, रमेश खीचड़, ओम प्रकाश गोदारा सहित प्रशासन के अधिकारी उपस्थित रहे। खबर अजमेर के ब्यावर से है, जहाँ प्रतापनगर में एक ही परिवार के चार लोग corona के पॉजिटिव पाए गए। एक ही परिवार के चार लोगों के corona पॉजिटिव आने से पूरे क्षेत्र में दहशत का माहौल है। प्रशासन ने पॉजिटिव आए मरीजों को इलाज के लिए राजकीय अस्पताल में भर्ती करा दिया। स्थानीय क्षेत्रवासियों की सैंपलिंग प्रशासन की ओर से शुरू हो गई है, तो वहीं एक और corona वायरस पॉजिटिव शहर के मास्टर कॉलोनी से आया है। प्रशासन अब इनकी हिस्ट्री खंगाल रहा है। नगर परिषद प्रशासन ने शहर के विभिन्न क्षेत्रों में सैनिटाइजर का छिड़काव भी करवा दिया है। खबर भीलवाड़ा के बिजौलिया क्षेत्र से है, जहाँ जिला प्रमुख शक्ति सिंह हाडा के नेतृत्व में corona महामारी से बचाव के लिए मनरेगा श्रमिकों को मास्क वितरित किए गए। जिला प्रमुख शक्ति सिंह ने मनरेगा श्रमिकों को corona महामारी के प्रति जागरूक होने की अपील की, तो वहीं श्रमिकों की समस्याओं को सुनकर जल्द ही समाधान का आश्वासन भी दिया। इस दौरान पूर्व सरपंच कैलाश सुथार, भगवान सिंह, लेखराज मीणा सहित भाजपा कार्यकर्ता उपस्थित रहे।
खबर सीकर के दातारामगढ़ क्षेत्र से है, जहाँ मनरेगा श्रमिकों ने मजदूरी को लेकर आक्रोश व्यक्त किया और प्रशासन के खिलाफ नारेबाजी कर धरने पर बैठ गए। सूचना पर पहुँची पुलिस ने समझाइश का प्रयास किया, लेकिन श्रमिकों का आरोप है कि उन्हें पूरी मजदूरी नहीं दी जा रही, उनके खाते में चालीस रुपए ही डाले जा रहे हैं। तो वहीं मनरेगा सहायक अभियंता जितेंद्र कुमार भी मौके पर पहुँचे और श्रमिकों से समझाइश की, जिस पर श्रमिकों ने जल्द ही मांगे नहीं माने जाने पर अनिश्चितकालीन धरना देने की चेतावनी दी। खबर पाली के सुमेरपुर क्षेत्र से है, जहाँ बामनेरा ग्राम पंचायत में साधारण सभा की बैठक हुई। सरपंच रमनीक त्रिवेदी की अध्यक्षता में हुई इस बैठक में ग्राम पंचायत के विकास कार्यों को लेकर प्रस्ताव पारित किए गए और आगामी मानसून में आपदा प्रबंधन की तैयारियों को लेकर भी चर्चा की गई। ग्राम विकास अधिकारी निम्बाराम मीणा ने इस पर बताया कि बैठक में कोरोना को लेकर लोगों को जागरूक किया गया। इस दौरान सरपंच सहित वार्ड पंच और ग्रामीण भी उपस्थित रहे। खबर Jaipur के जोबनेर से है, जहाँ Rajasthan हाईकोर्ट के निर्देश पर नगर पालिका अध्यक्ष ज्ञानचंद जाजोरिया को अधिशासी अधिकारी महिपाल सिंह ने कार्यभार ग्रहण करवाया। इस अवसर पर मनीष पारिक, पूर्व चेयरमैन फूलचंद मीणा ने नगर पालिका अध्यक्ष जाजोरिया का साफा पहनाकर स्वागत किया। इस दौरान भाजपा मंडल के कार्यकर्ताओं ने खुशियाँ मनाई। झुंझुनू के बुहाना में अभिभाषक संघ के नवनिर्वाचित कार्यकारिणी का शपथ ग्रहण हुआ। अभिभाषक संघ बुहाना के सभा कक्ष में नवनिर्वाचित कार्यकारिणी को शपथ ग्रहण करवाई गई। न्यायिक मजिस्ट्रेट दीपेंद्र मीणा शपथ ग्रहण समारोह में बतौर अतिथि पहुँचे। इस दौरान मुख्य चुनाव अधिकारी नरेश भारद्वाज ने पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई। खबर पाली के तखतगढ़ से है, जहाँ जिन वार्डों में पेयजल आपूर्ति नहीं हो पा रही, उन वार्डों में नगर पालिका ने टैंकरों के जरिए पानी की सप्लाई शुरू कर दी है। अधिशासी अधिकारी नरेंद्र सिंह कामा ने बताया कि गर्मी के मौसम में ज्यादातर वार्डों में पानी की समस्या रहती है। ऐसे में नगर पालिका पूरी तरीके से सतर्क है, साथ ही सभी लोगों तक पीने का पानी पहुँचाने की भी हर संभव कोशिश की जा रही है।
बीकानेर के श्री डूंगरगढ़ में तीन राजपुताना राइफल्स के जवान बजरंगलाल गोदारा को सैन्य सम्मान के साथ देशभक्ति के नारों के बीच अंतिम विदाई दी गई। क्षेत्रवासियों का सेना के प्रति सम्मान देखकर बीकानेर सेना स्टेशन से आए सैनिक टुकड़ी के जवान भी भावुक हो गए। स्थानीय लोगों ने जगह जगह शहादत यात्रा का पुष्पवर्षा कर सम्मान किया और देशभक्ति के नारों के साथ सैनिक को अंतिम विदाई दी गई। तो वहीं दोस्तों को बचाने के प्रयास में अपनी जान गंवाने पर सैनिक के परिजनों ने भी गर्व के साथ उन्हें मुखाग्नि दी। अंतिम विदाई देने क्षेत्रीय विधायक गिरधारी लाल महिया, भाजपा नेता जुगल किशोर तावनिया, यूथ कांग्रेस देहात जिलाध्यक्ष हरिराम बाना सहित जनप्रतिनिधि और प्रशासनिक अधिकारी भी पहुँचे। हालाँकि ग्रामीणों को इस दौरान अपना दिल पत्थर का करना पड़ा, क्योंकि एक ही दिन में घर से दो अर्थियों को निकाला गया। पहले चाचा परमेश्वर लाल गोदारा की अर्थी निकली तो बाद में भतीजे सैनिक बजरंग लाल गोदारा की, जिससे कि पूरे गाँव में शोक की लहर छा गई। खबर अलवर के निमराना क्षेत्र से है, जहाँ राजीव गांधी सेवा केंद्र में जिला सैनिक कल्याण अधिकारी शिवराम वर्मा की अध्यक्षता में बैठक हुई, जहाँ गलवान घाटी में शहीद हुए जवानों को श्रद्धांजलि अर्पित की गई और चीन के सामान का बहिष्कार किया गया। इस दौरान मेजर हजारीलाल, सूरजभान सहित अन्य भूतपूर्व सैनिक भी उपस्थित रहे।
कल्याण कार्यालय क्षेत्र बहरोड के इंडियन एक्सपर सर्विसमैन लीग के तहसील के सभी उपाध्यक्ष और जिला स्तर के उपाध्यक्ष लोगों ने यहाँ पे जो हमारे वीर सैनिकों ने जो बलिदान दिया है, 20 जवानों ने और अधिकारियों ने उनको श्रद्धांजलि देने के लिए हम यहाँ पर उपस्थित हुए हैं।
खबर श्री गंगानगर के श्री विजयनगर से है, जहाँ 50 जीबी ग्राम पंचायत में प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के दावे खोखले साबित होते रहे हैं। पंचायत के रास्ते अभी भी उबाड़ खाबड़ और कच्चे रेतीले रास्ते हैं। आपको बता दें कि सरकार ने गत वर्षों में ग्रामीण विकास के नाम पर करोड़ों रुपए का बजट खपाया, लेकिन पंचायत में एकमात्र बनी पुलिया भी बीते कई दिनों से क्षतिग्रस्त है।
खबर जैसलमेर के पोखरण से है, जहां नेपालेश्वर महादेव मंदिर के महंत के सराहनीय प्रयासों ने 10 साल के बाद परिवार से दूर हुए लालू को फिर से मिलवा दिया। इतना ही नहीं, इन 10 सालों में महंत ने दिव्यांग लालू की सेवा कर एक मिसाल भी पेश की। जानकारी के अनुसार एमपी के बालाघाट का रहने वाला लालू अपने शराबी पिताओं की, पिता की यातनाओं से तंग आकर घर छोड़ आया। यहां से लालू नेपालेश्वर महादेव मंदिर पहुंचा, जहां महंत ने आसरा देकर उसकी सेवा की और फिर परिजनों को ढूंढकर उन्हें सूचना दी। इसके बाद लालू की मां पोकरण पहुंची, जिसके बाद बीस हजार की आर्थिक मदद देकर लालू को विदा किया गया। थाना इलाके में एटीएम लूट से हड़कंप मच गया। घटना अल सुबह की है, जब अज्ञात बदमाशों ने धौलाई गांव में पिकअप और गैस कटर के जरिए एसबीआई बैंक का एटीएम काटा। इस दौरान बदमाश एटीएम में रखा कैश बॉक्स काट कर ले गए। आपको बता दें कि सुनसान जगह देखकर बदमाश अल सुबह एटीएम कैबिन में दाखिल हुए। इसके बाद बदमाशों ने एटीएम मशीन को गैस कटर से काटा और पिकअप की सहायता से उखाड़ कर फरार हो गए। एटीएम में करीब 20 लाख रुपए की नकदी बताई जा रही है। तो वहीं सूचना मिलते ही बैंक अधिकारी और पुलिस मौके पर पहुंची और घटना की जानकारी जुटाई। तो वहीं पुलिस ने इलाके में लगे तमाम सीसीटीवी कैमरे के फुटेज खंगाले। सीसीटीवी में चार बदमाशों की वारदात करने की तस्वीर कैद हो गई है। घटना के पीछे पुलिस ने किसी प्रोफेशनल गिरोह पर संदेह व्यक्त किया। फिलहाल पुलिस के साथ ही डीएसटी साउथ और सीएसटी टीमें भी बदमाशों की तलाश में जुटी है। खबर झालावाड़ के खानपुर से है, जहां सारोला कस्बे में चोरों के हौसले इतने बुलंद हैं कि वो दिन दहाड़े वारदात को अंजाम देने से भी नहीं चूक रहे। इसी के तहत एक चोर खुलेआम दुकान के पास खड़ी एक बाइक को लेकर फरार हो गया। चोरी की पूरी वारदात सीसीटीवी में कैद हो गई। वहीं घटना की जानकारी मिलने के बाद सारोला थाना पुलिस मौके पर पहुंची और सीसीटीवी फुटेज के आधार पर आरोपी की तलाश शुरू की गई।
मैं सुबह आया, गाड़ी खड़ी थी बाहर। मेरे पास तीन गाड़ियाँ हैं, लड़कों के पास दो है, एक मेरे पास है नई सिटी डिलक्स है जो कि 2018 फरवरी की है। गाड़ी नंबर है आर जे बीस एन एस छिन्नवे सौ। तो वो बाहर खड़ी थी लगभग नौ पाँच बजर और चालीस मिनट तक बाहर ही खड़ी थी। और जब मैं गांव जाने के लिए बाहर निकला तो मुझे गाड़ी नज़र नहीं आई। और उसके बाद मैंने सीसीटीवी फुटेज चेक किया तो लगभग वो आदमी मेरे को समझ में नहीं आया, यानी कि अज्ञात है। गाड़ी को देख के मैं थाने में गया और मैंने थाने में रिपोर्ट दर्ज करवाई। उसके बाद में थाने वालों ने वारनेस के जरिए नाकाबंदी करवा दी है। आगे की कार्रवाई पुलिस वाले करेंगे।
खबर चित्तौड़गढ़ के शंभुपुरा सावा क्षेत्र से है, जहां अल्ट्राटेक सीमेंट फैक्ट्री में श्रमिक की मौत के बाद मुआवजा तय नहीं होने पर श्रमिकों ने फैक्ट्री गेट पर टायर जलाकर विरोध प्रदर्शन किया और एक करोड़ रुपए का मुआवजा देने की बात पर अड़े रहे। सूचना पर पुलिस का भारी जाब्ता तैनात किया गया। दूसरी ओर मुआवजे को लेकर समझौता वार्ता जारी है। आपको बता दें कि रविवार को अल्ट्राटेक सीमेंट फैक्ट्री की माइंस में कार्यरत श्रमिक की मौत हो गई। इसके बाद मुआवजा को लेकर धरना प्रदर्शन किया जा रहा है। खबर नागौर के मेड़ता सिटी से है, जहां जैतारण रोड पर ग्राम धनेरिया के पास एक ट्रैक्टर और ट्रेलर के बीच में भिड़ंत हो गई। टक्कर इतनी भीषण थी कि ट्रैक्टर दो हिस्सों में टूट गया। वहीं हादसे में दोनों चालक गंभीर रूप से घायल हो गए, जिन्हें मौके पर पहुंची पुलिस ने स्थानीय अस्पताल में भर्ती कराया। यहां प्राथमिक उपचार के बाद उन्हें अजमेर रेफर कर दिया गया। फिलहाल पुलिस हादसे की पड़ताल में जुटी है। खबर धौलपुर से है, जहां मनिया थाना इलाके में आठ राष्ट्रीय पक्षी मोर की हत्या कर दी गई, जबकि तीन की हालत नाजुक बताई जा रही है, जिन्हें पशु चिकित्सालय में भर्ती कराया गया। जानकारी के मुताबिक मनिया थाना इलाके के गांव सुंदरपुरा में सोमवार को आधा दर्जन शिकारियों ने दाने के अंदर विषैला पदार्थ मिला दिया। जैसे ही मोरों ने दाने को चुगना शुरू किया, उनकी तबीयत खराब होने लगी। जहरीला दाना खाने से आठ मोरों की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि तीन मोर बेहोश हो गए। घटना की जानकारी जैसे ही ग्रामीणों को मिली तो गांव में हड़कंप मच गया। वहीं मौके पर तीन शिकारियों को पकड़ लिया गया। इसके अलावा तीन शिकारी भागने में सफल भी रहे, तो पुलिस मामले की जांच में फिलहाल जुटी हुई है। टोंक जिले में बजरी खनन और परिवहन की रोकथाम के लिए भले ही एसआईटी टीम सख्त कार्रवाई के दावे कर रहा है, लेकिन बजरी माफिया खुलेआम पिपलू निवाई क्षेत्र में बनास मासी नदी से अवैध खनन कर सैकड़ों ट्रैक्टर ट्रॉली Jaipur के लिए निकाल रहे हैं। ओवरलोड वाहनों से सड़कें भी क्षतिग्रस्त हो चुकी है। इसके चलते राहगीर आए दिन हादसों का शिकार हो जाते हैं। ग्रामीणों ने इस पर बताया कि अवैध बजरी से भरे वाहन दिन दहाड़े चल रहे हैं। इसकी रोकथाम के लिए प्रशासन की ओर से कोई भी प्रयास नहीं किए जा रहे, जिससे खनन माफियाओं के हौसले बुलंद हैं और ग्रामीणों में प्रशासन के खिलाफ रोष व्याप्त है। झुंझुनू के सूरजगढ़ थाना इलाके के राठियों की ढाणी में रहने वाले एक व्यक्ति को क्यूआरटी और डीएसटी टीम ने संयुक्त कार्रवाई करते हुए पांच किलो गांजे के साथ गिरफ्तार किया। थानाधिकारी सुरेंद्र मलिक ने बताया कि राठियों की ढाणी के रहने वाले अमर सिंह को गांजा बेचते हुए गिरफ्तार किया गया। आरोपी के कब्जे से पांच किलो गांजा भी बरामद कर लिया गया। तो आरोपी से फिलहाल ये पूछताछ की जा रही है कि वो गांजा लाता कहां से था और किन किन लोगों को बेचा करता था।
Jaipur की हरमाड़ा पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करते हुए लंबे समय से फरार चल रहे शातिर अपराधी दिनेश उर्फ डीके को गिरफ्तार किया। पुलिस ने आरोपी के कब्जे से चोरी की बाइक और धारदार हथियार भी बरामद किया है। आरोपी के खिलाफ एक दर्जन से ज्यादा पुलिस थानों में हत्या, हत्या के प्रयास और लूटपाट जैसे कई मामले दर्ज हैं। फिलहाल पुलिस आरोपी से पूछताछ करने में जुटी हुई है। टोंक के देवली में नगरपालिका की ओर से भूमि अधिग्रहित करने का विवाद और अधिक गहरा गया है। ग्रामीणों ने इस पर उपखंड कार्यालय पर प्रदर्शन कर एसडीएम भारत भूषण गोयल को ज्ञापन सौंपा और बताया कि नगरपालिका ने देवली गांव की जमीन को मनमानी तरीके से अधिग्रहित कर लिया, जिसके चलते ग्रामीणों में रोष व्याप्त है। इसके अलावा नगरपालिका क्षेत्र का समूचा गंदा पानी गांव के तालाब में इकट्ठा हो रहा है, जिससे कि लोगों को बीमारी और अन्य समस्याओं का सामना भी करना पड़ रहा है। ग्रामीणों ने जल्द ही मांगे नहीं मांगे जाने पर महापड़ाव की चेतावनी दी है।
श्रीमान एसडीएम साहब को ये ज्ञापन देने आए सर कि हमारे गांव में जितनी भी नगर पालिका में हमारी पंचायत की ज़मीन गई है वो हमें वापस दिलाई जाए, क्योंकि हम इतने परेशान हो रहे हैं इसके कारण। और अगर ज़मीन गई है तो नगर पालिका ने ज़मीन ली है तो किस आधार पे ली है? और एक नगर पालिका का जो देवली सिटी का गंदा पानी है जो हमारे सरोवर में जा रहा है, जहाँ बड़े बड़े देवता शंकर भगवान का, माता जी का, पितर जी के सारे स्थान हैं, जहाँ पशु मर रहे हैं, जानवर मर रहे हैं, मच्छियाँ मर रही है और आदमियों के अंदर रोग फैलने की संभावना है। अगर कोई रोग फैलता है या कुछ भी हानि होती है तो समस्त जिम्मेदारी नगर पालिका और प्रशासन की होगी।
खबर जोधपुर के ओसिया क्षेत्र से है, जहां नेवरा रोड ग्राम पंचायत में ग्राम विकास अधिकारी पर मनरेगा श्रमिकों ने कार्यों में धांधली का आरोप लगाया। एसडीएम रतनलाल और विकास अधिकारी महेश चौधरी को ज्ञापन सौंपा और बताया कि मनरेगा कार्यों का पूरा भुगतान नहीं करने की मांग की। श्रमिकों ने बताया कि 90 से 120 रुपए ही भुगतान किया गया। साथ ही मनरेगा कार्यस्थल पर अव्यवस्थाओं का भी उन्होंने आरोप लगाया।
नरेगा का न्याय चाहिए, भुगतान पूरा चाहिए, भुगतान पूरा चाहिए।
अरब देश के फल खजूर की खेती की अब Rajasthan में भी प्रबल संभावना है। जोधपुर स्थित काजरी ने खजूर का एक ऐसा पौधा तैयार किया जिसमें चार साल में फसल आना शुरू हो जाएगा। वहीं इसका परीक्षण भी सफल हुआ है। ऐसे में अब अरब देश के इस फल की Rajasthan और गुजरात में खेती हो पाएगी। वरिष्ठ वैज्ञानिक अकथ सिंह ने बताया कि पौष्टिक गुणों से भरपूर होने के साथ इसके छुआरे और कैंडी भी बनाए जाते हैं। भविष्य में Rajasthan के किसानों के लिए इसकी खेती मिल का पत्थर साबित होगी।
हमने यहाँ इसका प्रयोग किया, इसकी सफलता यहाँ हमने पाई। 2014 में ये लगा, अभी साढ़े छः साल इसको हो गए और बहुत ही अच्छे फल दे रही है। खजूर की खासियत ये है कि आपको अर्ली वैरायटी यहाँ के लिए, पश्चिम Rajasthan के लिए चाहिए और ये अर्ली है। अर्ली इन द सेंस कि इसका जो फ्रेश फ्रूट है, जो टेबल वैल्यू है फ्रूट की, वो बहुत अच्छी है, उसमें कसेलापन नहीं है और हमको इसको पकाने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि पकाने के टाइम यहाँ बारिश आ जाती है और फल सारा सड़ जाता है। तो इस टाइप की वैरायटी की यहाँ पर ज़रूरत थी। हम पिछले 20-25 साल से ये काफ़ी कोशिश कर रहे थे खजूर की खेती हम यहाँ अच्छे से कर पाएँ, लेकिन हमेशा यही रहता था कि जो हमारे पास वैरायटियाँ थी वो जब कच्चे काटती थी तो वो उनका कसेलापन होता था, आप उसको खा नहीं सकते थे और जब पकने का समय आता था तब बारिश आती थी, बारिश आने की वजह से वो फल सड़ जाता था। लेकिन ये वैरायटी हमारी बहुत अच्छी है, इसमें आप कच्चा ही इसको डोका स्टेज पे काट सकते हैं और तो फल मार्केट में बेच सकते हैं और इसको किसान कमाई कर सकता है।
देश और दुनिया की हर छोटी बड़ी खबर के लिए सब्सक्राइब करें A1TV न्यूज। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप पा सकें ताज़ा खबरों की नोटिफिकेशन।